दिपानेटिंग चानल में आज फिर में निव टोपिका डिजाइन लेकर आई हूँ देखे ये उपर का हिस्सा ये बाल बार निकालने के लिए हैं आप चाहिए तो इधर तक सील सकते हैं कोई बात नहीं अगर आप बच्चे के लिए बनाना चाहते हैं तो ये में बड़ा सब्सक्राइब इस तरीके से आता है नीचे में ये डोडी लगता है ये आप ऐसाईडम से बना सकते हैं और आप से आप किसी साइज में बन जाता है इसके लिए ये थोड़ी मोटा वाला धागा ले रही हूँ आठ नमर का सलाइका में उज़गर रही हूँ आप चाहे तो किसी भी साइज का धागा और नेडल उज़गर सकते हैं कोई बात नए शिरिफ आपको फंदे थोड़ी कम बेसी गराना पड़ता है इसमें मैं डोरी बना रही हूँ डोरी में में साथ फंदे डाल कर बना रही हूँ आप चाहे तो फंदे कम बेसी गरा सकते हैं और फंदे आप कोई भी तरीके से डाल सकते हैं अब देखे ये इसकी सीधी साइड है ये धागा दाइने और होता है तो ये सीधी साइड होता है ये बात आपको ध्यान देना है सभी परजेट में ये रूल लागो होता है अब देखे फास फंदा बिना बिना और सारी फंदे सीधी सीधी देखे इस तरीके से बनाऊंगी ये टोपी का बोडर में और मैं ये डोरी बना रही हूँ अभी देखे इस तरीके से सीधी सीधी बिनकर अब देखे दूसरी साइड से भी इसी तरीके से बिनने हैं फस फंदा बिना बिना तागे पीछे सारी फंदे सीधी सीधी मतलब दोनों साइड से हम सीधी सीधी बिनकर इसका डोरी बनाएंगे ये टोपी बहुती सुंदर बनकर आता है मैं भीजित कर एगा अब देखिए मैं इसी तरीके से सारी सीधी-सीधी बिनती हूँ दोनो तरफ से देखे ये धारी वाला डिजाइन बन कर आता है दोनो तरफ और इसी बात को रिपीट करते हुए आपको डोरी बना लेना है देखे सारी फंदे सीधी सीधी बनाएंगे दोनों साइड से देखे इस तरीके से बना लेना हैं अब देखे मैं इसी तरीके से ये धारी वाला डिजाइन बनाने के लिए दोनों साइड से सीधी सीधी बिनकर ये धारी वाला डिजाइन बनाऊंगी अब देखे इस तरीके से बिंती होए इतनी बना चुकी हूँ डोरी आप लंबा और छोटा आपका हिसाब से बना सकते हैं कोई बात नहीं अब देखे इधर सौटकास बीदी से हम इस तरीके से फंदे डालेंगे फंदे इसमें मैं 25 फंदे डालनी वाली हूँ यह मैं बढ़ा साइज का साइज और निडल का साइज और अनुसर आप 20 फंदे बढ़ा सकते हैं कोई बात नहीं अब देख़े 25 पंदेढम्स के बाद ये improve的 करते हो बना लेना हैं मैं इसे बात को repeat करते होई बनाती हूं अब देखे इस तरीके से बीनती हुए 25 फंदे बीन चुकी हूँ इधर से बोडर शुरू हो रहा है बोडर में भी में सारी सीधी सीधी बीनती हूँ हम सुरू से इसी तरीके से बोडर में सीधी-सीधी बिनकर आ रहा हैं अब देखे लाशकाय फंदे भी में सीधी बना रही हूँ अब देखे इस तरीके से बिनने के बाद अब इसकी दूसरी साइड है ये अब दूसरी साइड से भी फस फंदा बिना बिना उतारना है और धागे पिछे ले कर जाना है फिर सारी फंदे सीधी सीधी बना लेना है देखे इस तरीके से यह इसका ब्याक साइड है और जो गाठ वाला धागा है यह मैं ब्याक साइड में बना रही हूँ देखे इस तरीक से बिंती हुए लास्ट में आ रही हूं ये लास्ट का फंदा है इसको भी आपको सीधी बिना बेनने हैं तेखे इस तरीके से बन कराता है अब देखे इसका दूसरी साइड से फस्वंदा बिना बिना दा के पीछे फिर सारी फंदे सीधी-सीधी मतलब इसमें हम धारी वाला बनाने के लिए दोनों साइड से इसी तरीके से सीधी डिजाइन बनाएंगे अब देखे में इसी तरीके से रिपीट करते हुए लास तक बिनती हूँ आप भी इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए बनाईएगा अब देखे ये इस तरीके से दो धारी बन चुका है इसमें इसी तरीके से इसमें चार धारी बनने तक इसी तरीके से बनाए अब देखे इसमें चार धारी बन चुका है यह इसकी सीधी सैड है अब देखे इस सैड से हम इसका उपर फिर से बिनेंगे फस फंदा बिना बिना दागे पिछे अब देखे सारी फंदे सीधी सीधी मत बना लेंके बाद अब देखें इधर से हमारा पैटर्न शुरू होता है दो फंदे सीधी ये दो की मंटिमर में चलने वाला डिजाइन में इसमें डार रही हूं दो फंदे सीधी ये डिजाइन बहुत ही आसान है आप बिनाय का किसी पोर्जेट में डाल सकते हैं देखें दो पिछे से कट डालना है और एक फंदे लेकर आना है धागा आपने ओर गरना है और दो फंदे एक साथ दो का एक एक फंदा उल्टा देखें इस तरीके से तागे पिछे फिर दो फंदे सीधी एक और ये दो अब इसी बात को बार बार रिपीट गाने दो फंदे का पिछे से काटी डालना है एक फंद लेकर आना है निडल में डालनी है दिखे इस तरीके से तागा आपने और दो का एक एक फंदा उल्टा इस तरीके इसी बात को भार भार रिपीट गर नी है फिर दो फंदे सीधी नगेश्या मैं देखिए दो फंदे सीधी बीनने के बाद दो फंदे कर पीछे से काट है यह पन लेकर आना है दागापने और करना प्रेफंक है फिर लास्ड़ का पंदा सीधा इस तरीके से बनाईएगा देखे इस साइड इस तरीके से आता है अब देखे इसका ब्याक साइड ब्याक साइड फंदा बिना बिना सारी फंदे उल्टी बिनाई मतलब इस तरीके से बनाईएगा यह डिजाइन का 25 फंदे है इसमें आपको इसी तरीके से ब्या दिजाइन शुरू हो रहा है यह तक हम उल्टी बिनाई बिन रहें एक दो तीन मतलब 6 फंदे पलस एक साथ फंदे हैं अब इसमें सीधी बिनाई एक दो तीन चार पांच छे साथ इस तरीके से बनाईएगा यह बोडर का फंदा है इसमें आपको दोनों साइड से सीधी सीधी बनाना होता है आप tomar 25 में आपको सिदे साइट से design डाल आई है और तियक सचे उल्टी बिनई बिनने हैं अब देखे यह बोड़र का साथई फंदには हम सीधी सीधी बनाएंगे सीधी साइट से अब इमें बिन रही हूँ देखे बोडर का साथफदे सीधी ऻीदि बिनने के बाद आप देखे इसमें आपको ये दो फंदे सीधी है इसमें आपको डिजाइन डालना है बोडर का फंदे बिनने के बाद अब देखें दो फंदे पीछे से काटी डालना है फंदे लेकराना है फिर निडर में डालना है दागा आपनी और दो फंदे दो का एक एक फंदा उल्टा फिर दागे पीछे अब देखे यह डिजाइन बन चुका है इधर यह पुराना डिजाइन वाला है इसको आपको सीधी बिनने दो फंदे सीधी इस तरीके से अब देखे दो फंदे सीधी में उपर डिजाइन डालेंगे फंदे ले कराना है एक निडल में डालना है फिर दो फंदे दो तीजाइन इ phrases चाहिँ ब Karma बाद को बार-बार बार रिपीट गारनी है अब देखेऊ एक पर देजाइन डालना है सब्सक्राइब डी डूर्णे दो का एक अपन्दा उल्था इए डीजाइन बहुत ही आशान है अप बिनाएका किसी पोड्रेट में डाल सकते हैं बहुत ही सुंदर बनकर आता है मैं कई बार डाल चुकी हूं यह ranges लना चे seizures कर रहे हूं बहुत ही इसी और बहुत ही फास बनने वाला यह ंदिजैन आप किसी पोड्रेट में डालकर बनाएगा यह कर आपको 25 पंदे सिरिफ उल्टी बिनने हैं इसी तरीके से से इसी बात कों कि रिपीट गरते हुए 25 बीनने के बाद 7 पंदेट बोडर का है इसमें आपको दोनों साइड से सीधी सीधी बिनने हैं ब्याक्ट शाइट से और सीधी शाइट से दोनों तरब से अब देखे मैं इसी बात को रिपीट गरती हूँ अब देखे ये गाठ वाला का उपर सीधी बिनाई और सीधी का उपर गाठ वाला डिजाइन इसी बात को बार बार रिपीट गरनी है आपको अब देखे मैं एक बा देखे इसी तरीके से बनानी है बोढर का साथ फंदे सीधी बिनकर अब देखे इधर ये गाठ वाला डिजाइन है इसका उपर सीधी डिजाइन बनाएंगे इस तरीके से अब देखे ये सीधी डिजाइन का ब्याक साइड से काटी डालना है एक फंदे लेकर आना है धागा आ इसी बात को बार वार रिपीट गरेंगे मैं इसी तरीके से बींती हूँ, आप इसी तरीके से इसी बात को रिपीट गरते पिछे से काटी डालना है देखे इस तरीके से दो फंदे पिछे से काटी डालना है एक फंदे लेकर आना है यह नीडर में डालनी है फिर दो फंदे दो का एक फंदा उल्टा दागी पिछे लेकर जाना है लाश का एक फंदा सीधा इस तरीके से बना लेना है मैं इसी बात को इसका अपर बीनती हूं यह इसी तरीके से इसी बात को रिम्पीट करते हुए इसके उपर बनाईयगा यह District 65 राप में dign सकते हैं आब इसी बात को रिध्स का उपर एक यह कान से दूसरी कान का पिछे तक का लंबाई बीनती हूं फिर आपको दिखाते हूं कि कैसे ब знаешь यह में एक कान से दुसरी कान तक का लंबाई इस तरीके से बिन रही हूं देखे इस तरीके से आप चाहे तो सर में एक बार नाप ले सकते हैं कान का पिछे से आपको नाप लेना है कान का पिछे से दुसरी कान का पिछे तक का लंबाई इसमें बना रही हूं इस तरीके से बि करा रहा है आप एक बार नाप लेकर बनाईएगा आको कितनी आवस्थे हैं एक कान पिछषे से दुसरी कान पिछे तक का लमड़ बनेंगे बोड़ बिनने के बाद गर्दन का इलोंगी औن यह देखे धारी वाला डिजाइन बनानी है जितनी इसमें बनाए थे उतनी इसका उपर बनानी है अब देखे ये सीधी साइट से में डिजाइन डाल चुकी हूं दो सीधी दो डिजाइन दो सीधी डो डिजाइन बनाते हुए और ब्याक साइड में मैं उल्टी बिनकर आ रही हूं सुरू से मै में इसमें बीनती हूं ब्याक साइड में अभी हाम उल्टी बिनाई बिनेंगे फस्स फंदा बिना बिना सारी फंदे उल्टी बिनाई देखे इस तरीके से बनाईएगा डिजाइन बनाने के बाद देखे इधर 25 फंदे में में इस तरीके से उल्टी बिनाई बिन रही हूं द देखे इस तरीके से सीधी सीधी बीनने हैं मैं इसी तरीके से सारी सीधी सीधी बीनती हूँ देखे इस तरीके से बना लेना हैं अब देखे ये इस तरीके से बनकर आ रहा हैं अब इसका उपर गर्दन के लिए बोडर बनानी हैं ऐसिखे बहुत्य शंदर डिजयाइन है एंतिरशी डिजयाइन बनकर आता है इसमें बहुत शंदर डिजयाय Ne बनकर आ रहा है उम्हेर का उनशार यह साइज कॉम्हशी होता है इसलिए आपको सार की गोलाइण का इसाब से नाप लेकर बनान सकते हैं अब इधर हम गर्दन के लिए बोडर बना रहे हैं अब देखे ये एक कान पिछे से दूसरी कान पिछे तक का लंबाई नापना है श्रिफ गर्दन के भाग में आपको छुनना है अब इसका उपर गर्दन के भाग के लिए बोडर बनेगा अब देखे ये तिरशी डिजाइन बहुत ही स अच्छा बना और आप लाइक गरेंगे नहीं तो मुझे मुझे लगता है कि यह भूरा लगा आपको इसलिए जाज करने के लिए लाइक का बहुत भूमिका होता है इसलिए मेरा वीडियो में आप लाइक गरिए दोस्तों सियर गरिए और कमेंट करके जरूर बताएं आपको क अभिनाय का किसी बोड़िक में डास मैं अब दीखिए इसका है 19 इंच में इसी तैरीके से ीजाइन बिन रही हुँ यह बड़ा साइस के मैं बना रही हूँ आप चाहिक तो छोटा साइस का बना रही है तो उसी हिसाब से को अशी हिसाब से इसका लगाई घटा और बड़ा सकते हैं कोई बात नहीं आप एक बार नाप लेकर बनाईएगा ये मैं बड़ा साइज का बना रही हूँ और इसका उपर अब ये धारी वाला डिजाइन बनानी है जितनी नीचे में धारी वाला डिजाइन बना आये थे उतनी इसका उपर धारी वाला डिजाइन बना पब देखें इसका बैकसाइड से में भीन रही हूं देखें पीछे सारी फंदे सीदी इस तरीके से बनानी हैं जब इस तरीके से वह सर्दी में आप इसका टोपी लगाएंगे तो आप का सर्द दर्द आप ठीक हो जाता है में हर बक्त सर्दी में टोपी लगाती हूं और आप भी बच्चे को और फिर अजबेन को सारी के लिए बनाईए नाइट में ते ये आपको पहिंद नहीं है वो दिन में आप बीना पहिंद कर भी चल सकते हैं कोई बात नहीं नाइट में उसलिए तो आपको पöhिंद ने हैं जिसकी वज़ते सर्द द दद ओ सर्दी जुकें ये आप सी ठीक हो जाता हो और बच्चे भी विरामी से दूर रहते हैं इसलिए मैं कई बारर में टोपी बनाती हूं सारी के लिए और ये दोस्तों के लिए भी बनाती हूं और जो मैं बनाती हूँ उसी वीडियो आपसे सियर गरती हूँ आपको मेरा दिपानेटिंग चैनल क्या सा लगता है कमेंट गर के जरूर बता सकते हैं अब देखे मैं इसी तरीके से सारी सीधी सीधी बिनती हुए बनाती हूँ अब देखे ये धारी वाला डिजाइन बनाने के लिए मैं दोनों साइट से सीधी सीधी बिनकर इतनी बना चुकी हूँ अब देखें इस तरीके से इधर तीन धारी पूरा हो चुका हैं अब इतनी बिनने के बाद इसका उपर डिजाइन डालनी हैं ये तीन धारी पूरी होने के बाद फर्स फंदा बिना बिना एक फंदे बिनने है और पिछे का फंदा इसी का उपर से गिरा देना है फिर ये वाला फंदा बिनने है और इसका उपर ये गिरा देना है इसी बात को रिपीट गरते हुए बिनेंगे देखे इस तरीके से बन कर आता है मैं इस तरीके से फंदे बंद गरते हुए आ रही हूँ अब देखे इधर हम सारी फंदे बंद गरेंगे जो बडर का साथ फंदे है उसमें हम डोरी बनाएंगे और बाकी का फंदे इसी तरीके से सीधी बिन कर बंद गरने है अब देखिए फंदे गिनते हैं कितनी फंदे हैं एक दो तीन चार पांचे साथ साथ फंदे हैं यहां तक हम बंद गरेंगे अब देखिए यह एक फंदे भी आपको बिनने हैं और पीछे का फंदा गिरा देना हैं अब देखिए इधर साथ फंदे हैं एक दो तीन चार से साथ इस तरीके से अब इसमें आपको डोरी बनाने के लिए बिनने हैं जिस तरीके से ये वाला डोरी बनाए थे उसी तरीके से बनाएंगे और उतनी बनाएंगे अब देखिए फास फंदा बिना बिना सारी फंदे सीधी सीधी इस तरीके से हम सुरू से इसी तरीके से बना पलरटनी है फर्स पंधा भीना भीना ख़े इस चैट से भीया due स्थिभी से शीदी बना लेना हैं देखे इस तरीके से result शीदी मनें इसी बात को रिपीट गरते हुए बींती हुँ दोनों आट से शीदी सीदी बींती हुए अब देखिए दोनों साइड का ये डोरी बराबर बन चुका है आप चाहे तो इससे भी बड़ा साइज का बना सकते हैं और घटा भी सकते हैं आपको जितनी आव सकते हैं उतनी बनाईएगा डोरी अब देखें ये फहास फंदा बिनविन धागे पीछे लेकर जाना है एक फंदे बिनने है और पीछे का फंदा इसी का उपर से गिरा देना है अब देखें थोड़ी खिसना है ये फंदे बंद गरने के बाद अब देखे ये धागा में कट गर चुकी हूँ इसी में में लग गर आती हूँ देखे इस तरीके से अब देखे ये इस तरीके से बन कर आ रहा है ये एक गर्दन से दूसरी गर्दन तक का लंबय पूरा हो चुका है देखिए अब इसका ब्याक साइड का ये वाला फंदा आपको ये केक गाते हुए उठानी है अब देखिए इसका उपर साथी चेन है साथी चेन का मतलब ये छे की मंटिपल का हिसाब से फंदे है अगर आपका पास 7 की मंटिपल का हिसाब से 8 की मंटिपल का हिसाब से फंद है तो इसी हिसाब से इसका उपर घटाई चलता है अगर आप बच्चे के लिए बना रहे हैं तो आप इसका उपर 5 की मंटिपल का हिसाब से और 4 की मंटिपल का हिसाब से बना सकते हैं अगर एक दो फंदे कम हैं तो आप एक दो फंदे बढ़ा सकते हैं फिर मैं आपको फंदे बढ़ाने का तरीका भी बताती हूं अब देखे मैं इसी तरीके से सारी फंदे सीधी सीधी बिनती हूं इसमें टोटल साथी फंद हैं तो मैं परतेक चेन में एक एक बार उठाती हू हुए इसी तरीके से फंदे उटाती हों है मैं आ रही हूं देखें ये बहुत सुन्दर Committee बन कर आता है अब देखें इधर दो डिजायन बन रहा है तो इसका उपर चार इसका उपर छेй डिजाइन देखिए इस तरीके से इसका उपर फिर आट डि तरीके से बन कर आ रहा है तो देखे एक दो तीन चार। चे मतलब इसका उपर 12 डिजाइन यह डिजाइन बढ़ता जाता है इसका उपर बहुती सुन्दर टोपी बन कर आता है आप भी जरूर ट्राइग गरिएगा यह डिजाइन बुनाई का किसी प्रोजेक्ट में आप यूज़ कर सकते हैं तीरशी डिजाइन अब देखिए में फंदे उठाद कर आ अगर एक दो फंदे काई पर बड़ा देखा रही हूं मैं आप को दिहान noon shah g अगर एक दो फंदे कंश़्य हैं तो आप फंदे बड़ा सकते हैं ऑदस दिखा रही हूं में आपको दियान से देखिएंगा अब देखें intern परण और ब्याक का दोनों लुप लेकर उठाने इस तरीके से फंदे बढ़ा सकते हैं अगर आपका पास फंदे कौम है तो अब देखिए इस तरीके से बिनने हैं और यह बिनने हैं मेरे पास छेकी मंटिपल का इसाब से हैं इसलिए में बिना बढ़ा कर बना रही हूं सभी फंदे उठा कर अब देखिए इसका उपर यह फंदे उठाने के बाद बीनते हैं कि यह इसकी सीधी साड से इस तरीके से बन कर आ रहा है इस सारी फंदे उल्टी बिनने देखे इस तरीके से बनाईएगा सारी फंदे उल्टी बिनाई बीनते हुए ये इसका ब्याक साड है अब देखे मैं इसी तरीके से बिनते हुए लास में आ रही हूँ ब्याक साड से सारी फंदे उल्टी बिनाई बिनने है देखे इस तरीके से बनाईएगा सारी फंदे उल् 3 ,4 चार फंदेनेन्यदद मुलाव. देखे इस तरीकेसेött चार फंदेने के बाद और यह च्यकी मंटिपल चार फंदेन्यद से में दो फंदे'' अगर आप इसी तरीके से 7 की multiple का हिसाब से बना रहे हैं तो इसी तरीके से बिन्य हैं 5-OMEचे और 6-7 में 2-25 करानी है 4-25 गया है इसी तरीके से बनाईबा अब देख्ये इसी बात को बार बार रिपीट गरनी है दो फंदे दो कायक गरते हुए एक दो टीन चार पांच और 6 में आपको घटाई गरनी है अगर आप पांच के मंटीपल से बना रहे हैं तो आप तीन फंदे इस तरीके से सीधी सीधी बनानी है और चार और पांच में दो फंदे दो कायक गरा लेना है ये बात आपको ध्यान देना है एक दो तीन चार और फिर दो फंदे दो कायक इस तरीके से आता है अब देखे ये सीधी साइड है इसका अब देखे इसका ब्याक साइड से फस फंदा बिना बिना और सारी फंदे फिर से सीधी साइड से फस फंदा बिना बिना देखे दो तीन फंदे बिन रही हूँ तीन फंदे बिनने के बाद अब देखिए ये तीन फंदे बिनने के बाद दो फंदे दो काई बिनने हैं चार और पांच में इस तरीके से अब देखिए फिर तीन फंदे बिनने हैं एक दो तीन और फिर चार और पांच में दो फंदे दो काएक इस तरीके से बनाईएगा इस तरीके से बिनते हुए मिलाश में आ रहे हूँ एक दो तीन फंदे बिनने हैं और फिर दो फंदे इस तरीके से बनाईएगा अब देख़ेए इसी बात को रिपील करते हुए बनाएंगे यह डीजाइन देखरहे हैं सफसफ नजर आ रहा है जो घटाई का है वह वाला तीन फंदे मिनने के बात इसमें हम घटाई कर रहे थे यह सब सब नजर आ रहा है बहुत शुंदर बन कर आता है इस तरीके से घटाने से अब देखिए मैं इसी तरीके से घटाते हुए आ रही हूँ देखिए सब सब नजर आ रहा है घटाई का पंदा यह देखिए इस तरीके से अब देखे फिर इसका उपर बिनते हैं फस्फंदा बिना बिना अब देखे दो फंदे फिर दो काई हम इसी तरीके से घटाते आ रहे हैं एक एक फंदे कम बनाते हुएं अब फिर देखे एक फंदे बिनने हैं और दो फंदे दो काई जिस साइड में हम घटाई कर रहे हैं उ इसी तरीके से बनाने हैं अब देखें ये साफ साफ नजर आ रहा है जो आप गटाई कर रहे थे वह वाला फंदा अब देखें इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ ये बिन्ने है और ये दो फंदे दो का एक इस तरीके से बनाईएगा अब देखें मैं इस तरीके से कटाते हुए आ रही हूँ देखें ये डिजाइन का अगेली तरफ का फंदा दो फंदे दो का एक इसी तरीके से बनाते जाना है ये डिजाइन बहुती सुन्दर डिजाइन बन कराता है ये तरीका आप टोपिक का घटाई में यूजगर सकते हैं देखें इस तरीके से अब देखें मैं इस तरीके से घटाते हुए लास में आ रही हूँ हूँ इसका उपर ये घटाई गरने के बाद स्रीप 10 फंदे आता है जो डिजाइन का फंदा है वो अब देखें इसी तर बन कर आ रहा है अब देखिए इसका उपर ये इस तरीके से लगानी है और सारी फंदे इसी का उपर से चड़ा देना है एक एक गड़ते हुए मैं सारी फंदे इसी तरीके से चड़ाती हूँ अब देखिए इस तरीके से चड़ाती हुए मैं लाश्ट में आ रही हूँ ये धागा थोड़ी खिजना है और ये खिजने के बाद देखिए इस तरीके से आता है अब इसका उपर गांट लगानी है अब देखिए ये धागा थोड़ी लंबा रखर गाट लगाईएगा इस तरीके से अब देखिए इसका उपर शिलाई गरते हैं यह इस तरीके से बन कर आ रहा है इसका उपर शिलाई की सतरीके से गरनी है यह मैं आपको दिखाना जारी हूं यह आप यहां तक शिलाईगर के यह बाल बार निकालने के लिए छोड़ सकते हैं अगर आप बड़े के लिए बनाना चाहते हैं तो बच्चे के लिए आप पूरी शिलाई सकते हैं कोई बात नहीं आप देखें यह सारी फंदे में एक एक बार इस तरीके से शिलानी है देखे इस तरीके से सारी चेन में एक एक बार शिलाने नहीं हैं आप चाहे तो इसमें एक दो बार शिल सकते हैं मजबुद बनाने के लिए देखे इस तरीके से बनाईएगा अब देखे ये सेलने के बाद इसका ब्याक साइट से भी एक दो बार गांट लगानी है आपको देखे इस तरीके से अब ये ब्याक साइट से देखे इस तरीके से दोनों तरफ का एक एक चेन लेकर आपको सील सकते हैं बैक साइट का एक चेन ये वाला और फरन साइट का ये वाला इस तरीके से फिर ये बैक साइट का और ये भी इसी तरीके से शीला गर के बनाईएगा अब देखे यहां तक में शीला रही हूँ सिलाने के बाद इधर ही लग लगाते हैं देखे इधर में कट गर रही है देखे यह उष्टे धागा है यह आपको रिसे से लग गर सकते हैं देखे इस तरीके से लेना है और फिर लग लगानी है जितनी वे आपका पास वोष्टे धागा है इसी तरीके से लग लगाईएगा जिसकी वज़से बिनाई फिनिसिंग और मजबुत भी बन जाता है अब देखे मैं इसी तरीके से लग लगाती हूँ और थोड़ी लग लगाने के बाद आप ये धागा कट गर सकते हैं देखे इस तरीके से अब ये टोपी देखे उपर का साइड है ये और ये डोरी ब्याक साइड भी बान सकते हैं ब्याक साइड बानने से ये इस तरीके से नजर आता है ये उपर में आता है ये बिस सेंटर में और फरन साइड में ये बोर्डर आता है अब देखे ये इसका ब् आप चाहे तो नीचे तक सिल सकते हैं कोई बात नए अगर आप बच्चे के लिए बनाना चाहते हैं तो दे Hero सिस्तारिके से आता हैं और ये डोरी इस तरीके से front side में बान सकते हैं और ब्याक झाल झाल झाल